पहले सीक्वेंस में हमें एग्जाम देना चाहिए, मतलब पहले नंबर पे जो क्वेश्चन है उसे पहले करना चाहिए, सेकंड नंबर वाले को सेकंड में करना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जैसे चाहे वैसे अटेम्प्ट कर सकते हो एग्जाम को। कॉपी के स्टार्टिंग में पहला क्वेश्चन आपका न्यूमेरिकली होना चाहिए, बट अगर आपको टेन परसेंट भी डाउट है मेरे क्वेश्चन गलत ना हो जाए या मुझे फॉर्मूला तो आता है मुझे बाइफर्केट करना नहीं आता। हाय एवरीवन, कैसे हो आप? स्वागत है अपनी चैनल Accounting guruji में। एग्जाम टाइम चल रहा है और ऐसे में एक गाइडेंस अगर मिल जाए तो चार चांद लग जाते हैं। सोचिए दोस्तों कि आपके हंड्रेड में से सेवेंटी मार्क्स आने हैं और कोई ये एक गाइडेंस आपके फाइव मार्क्स एक्स्ट्रा दिला दे या टेन मार्क्स एक्स्ट्रा दिला दे तो अच्छी बात होगी नहीं होगी। तो ऐसे में आपको पूरे साल आपने कुछ भी किया हो, लेकिन जब एग्जाम टाइम आता है तो टीचर्स, फैकल्टीज, जिसे कह सकते हैं हम शुभचिंतक है, उनके पास रहना चाहिए। वो कोई भी आपको गाइडेंस दे सकते हैं। एग्जाम टाइम में मैं बात करूंगा numerical वाले सब्जेक्ट की, मैं बात करूंगा अकाउंट्स की। ट्वेल्थ में अगर आप हो, अगर आप B.Com में हैं तो cost, income tax, financial management या फिर आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कोई भी आपका सब्जेक्ट है, स्टैटिक्स है, कुछ भी है, उसमें एक सवाल मन में हमेशा हमारे रहता है कि जब एग्जाम में होते हैं, एग्जामिनेशन हॉल में, और क्वेश्चन पेपर हमारे सामने है और हम स्टार्ट कर रहे हैं कि पहले numerical करें या पहले थ्योरी करें। बच्चों के मन में सवाल क्यों रहता है, आपके मन में भी कहीं ना कहीं होगा और नहीं होगा तो चलो कोई नहीं, वीडियो देख लो, सोल्यूशन मैं दूंगा। आज मैं अपनी इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि आपको एग्जाम में अगर आपके पास numerical और थ्योरी दोनों आ रहे हैं तो पहले क्या अटेम्प्ट करें, साथ में अगर ऑप्शन है numerical और थ्योरी में तो क्या अटेम्प्ट करें, ताकि हमारा जो एग्जाम है वो बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पर पूरा हो जाए। बहुत बार ऐसा होता है हमारा क्वेश्चन छूट जाता है या हम शॉर्ट में लिख कर आते हैं या प्रेजेंटेशन की कमी रह जाती है। उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए चीज़ें बताने वाला हूँ। अक्सर स्टूडेंट के माइंड में एक सवाल रहता है जब वो देखते हैं कि यार numerical भी मुझे आता है, थ्योरी भी मुझे आती है, और कभी-कभी तो दो ऑप्शन जो होते हैं उनमें numerical थ्योरी आती है तो दोनों ही हमें आते हैं। ऐसे में वो सोचता है यार अगर मैं numerical कर लूंगा और उसमें मुझे टाइम लग गया कैलकुलेशन में तो मेरी तो थ्योरी रह जाएगी, और सोचता है अगर मैं थ्योरी कर लूंगा और पता लगा ये लेंथी हो गया और फिर numerical भी मुझे आता है वो कब करूंगा। तो ये पजल वाला जो सिस्टम है हमेशा बना रहता है। तो कोई बात नहीं, आज की वीडियो देख लो, आपको रिलैक्स महसूस होगा एंड आपके एग्जाम में अच्छे मार्क्स भी आएंगे। देखो मैं सिंपल सी बात बताऊंगा, एग्जाम्पल के तौर पे आप एग्जाम देने के लिए जा रहे हो और आपका जो क्वेश्चन नंबर वन है उसमें एक numerical दिया हुआ है, ठीक है, और जो क्वेश्चन नंबर टू है उसमें एक थ्योरी दी हुई है। सबसे पहले तो मैं एक चीज आपके आपको बताना चाहता हूं जो कि स्टूडेंट अपने माइंड में रखते हैं, वो ये कि पहले सीक्वेंस में हमें एग्जाम देना चाहिए। मतलब पहले नंबर पे जो क्वेश्चन है उसे पहले करना चाहिए, सेकंड नंबर वाले को सेकंड में करना चाहिए, फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन को लास्ट में करना चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं है, आप जैसे चाहे वैसे अटेम्प्ट कर सकते हो एग्जाम को। जो एग्जामिनर होते हैं, जो हम लोग कॉपी चेकिंग करते हैं, हमें क्वेश्चन नंबर के हिसाब से चेकिंग करनी होती है, ना कि सीक्वेंस के हिसाब से, क्योंकि हम मार्क्स देते हैं क्वेश्चन नंबर से।
तो जब भी हम आंसर देखते हैं तो उसमें किस क्वेश्चन का आंसर वहां पे दिया हुआ है वो हम जनरली यहाँ पर देखते हैं। ये प्रैक्टिकल सी बात है। तो आप सबसे पहले चीज़ तो अपने माइंड से निकाल दीजिए कि आपका यहाँ पर थ्योरी या फिर पहले कौन सा क्वेश्चन करे कुछ ना करे, उसको साइड में रखो। बात आती है कि अगर numerical भी आपको आता है, थ्योरी भी आपको आती है, तो पहले हमें क्या अटेम्प्ट करना चाहिए। एक छोटा सा सवाल आपका था और हमारे कुछ सब्सक्राइबर ने पूछा था। देखो सिंपल सी बात है, सपोज कीजिए कि आप numerical देख रहे हो और आपको लगता है हाँ मुझे आता है। दो बातें होती हैं, एक कि हाँ मुझे आता है बट मुझे हल्का सा डाउट है कि ये गलत ना हो जाए। एक होता है कि मुझे तो ये रटा पड़ा है numerical, मैं इसको हंड्रेड परसेंट सोल्व कर दूंगा। प्रैक्टिकल सोच के देखो, अगर आपको ये हंड्रेड परसेंट आता है, आपको पता है कि मैं इसे पहले अटेम्प्ट में ही पूरा सोल्व कर दूंगा, तो आपको पहली बार में numerical ही करना चाहिए। कॉपी के स्टार्टिंग में पहला क्वेश्चन आपका numerical ही होना चाहिए, ठीक है। बट अगर आपको टेन परसेंट भी डाउट है कि यार मेरे क्वेश्चन गलत ना हो जाए, या मुझे फॉर्मूला तो आता है मुझे बाइफर्केट करना नहीं आता, या मुझे इस वाले स्टेप में प्रॉब्लम आएगी, या मुझे बैलेंस शीट बनाने में इश्यू आएगा, तो ऐसे में होगा क्या, आप क्वेश्चन करने के लिए बैठोगे, आपका सत्तर परसेंट क्वेश्चन ठीक हो जाएगा, लास्ट में आपको वो प्रॉब्लम आएगी, आप टाइम दोगे, आपका टाइम कंजम्पशन भी हो रहा है, आंसर भी नहीं आ रहा है, और दिमाग पे जो बर्डन पड़ता है कि भाई घंटी लगने वाली है, बैल लगने वाली है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी करना है, कुछ छूट ना जाए, तो एक प्रेशर फील होता है, बीपी बढ़ जाता है। ऐसे में बच्चे क्वेश्चन छोड़ देते हैं या गलत कर देते हैं। ये गलती मैं कभी नहीं चाहता कि आप लोग करें। सीधी सी बात है, देखो हमें इंप्रेशन बनाना है एग्जामिनर पे। जब वो कॉपी चेक करेगा तो सिंपल सी बात है, वो ये चीज देखेगा कि पहला क्वेश्चन आपने कैसा किया है, पहला क्वेश्चन आपने परफेक्टली डिफाइन किया है, तो वहां पर वो समझ जाएगा ये बच्चा इंटेलिजेंट है, इसे तो अच्छा है पढ़ाई में, और फिर वो पोलाइट वे में यानी कि आसान तरीके से आपकी कॉपी को चेक करेगा। सपोज करो मैं एक एग्जामिनर हूँ, आपकी कॉपी मैंने खोली और पहला ही क्वेश्चन में आपने गलती कर दी, कटिंग कर दी, आपका आंसर सही नहीं आ रहा है, तो मैं समझ जाऊंगा यार ये क्या है, कौन है ये। उसके बाद चाहे आपने कितनी अच्छी प्रेजेंटेशन दे रखी हो, कितने ज़्यादा सॉल्यूशन दिया हो, एक बार को मेरे मन में एक निगेटिविटी रहेगी कि हाँ ये बच्चा अच्छा नहीं है पढ़ाई में। इस बात को मानो या ना मानो, यही फैक्ट है, ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा आपको। तो समझ गए मेरी बात? एक चीज कि आपको अगर पहले हंड्रेड परसेंट अगर numerical आता है तो ही करना, अगर टेन परसेंट भी डाउट आ रहा है तो अपने माइंड से डाउट को निकाल के उसकी जगह पर थ्योरी से स्टार्ट कर दो, फिर बाद में टाइम निकालो कि भाई हाँ लास्ट में मैं इसको टाइम दूंगा क्वेश्चन को, आ, जो भी टाइम बच रहा है, फिर आप numerical करो। हो सकता है तब सोल्व हो जाए क्योंकि आपके पास बर्डन कम हो जाएगा एग्जाम का, तो आप कर सकते हो। ऐसा मैं महसूस करता हूँ और मैंने भी, मैं भी ऐसी किया करता था। सेकंड, अगर आपके पास ऑप्शन में ये दोनों क्वेश्चन के बीच में आपको ऑप्शन दे दिया है कि आप जो चाहो कर सकते हो, ऐसे में भी यही चीज़ सोचनी चाहिए।
कि आपको numerical 100% आता है या नहीं आता। सपोज कीजिए numerical आपको आता है, 100% नहीं आता, लेकिन हाँ अच्छे से आता है, ठीक है। आपको लग रहा है कि मैं 70-18% कर दूंगा। अकाउंट्स में एक अच्छी बात है कि जितना numerical अटेम्प्ट करोगे उसके क्वेश्चन उस, उस, उसके मार्क्स कुछ ना कुछ मिलेंगे, ठीक है। मैं हमेशा से बच्चों को ये बात कहता हूं कि थ्योरी और numerical में numerical बढ़िया होता है क्योंकि उसमें एक्यूरेट मार्क्स मिलते हैं। थ्योरी में आप 10 पेज भी लिखे आओगे ना, 10 नंबर के क्वेश्चन में फिर भी 8 या 7 ही मिलेंगे, उससे अच्छे नहीं मिल सकते। numerical में आपका numerical सही हुआ एक तो टाइम, कम टाइम में हो जाता है, फुल मार्क्स मिलते हैं, कोई कट नहीं होता। तो कोशिश करो अगर ऑप्शन में numerical थ्योरी है, numerical आपको अच्छे से आता है तो उसे अटेम्प्ट करना, ठीक है। अगर 50-50 का डाउट हो तो मत करना, टाइम वेस्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन में थ्योरी करो। आई होप आपका डाउट आज का क्लियर हो गया होगा। अगर इस एग्जाम्स को लेकर, 2023 के एग्जाम्स को लेकर अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है आपकी, तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसको रिप्लाई दूंगा वहीं। और अगर मुझे लगता है कि ये कमेंट, ये इशू बहुत सारे बच्चों के हो सकते हैं, तो मैं उस पर एक वीडियो बनाकर आपको प्रोवाइड कराऊंगा। बाकी अभी एग्जाम टाइम है, करियर के ऊपर वीडियोस कुछ बच्चे मांग रहे हैं, डेफिनेट मिलेगी आपको, रेगुलर मिलेगी आगे, क्योंकि मेरे पास जो Career Guidance है, जो काउंसलिंग एक्सपीरियंस है, वो मैं आपके साथ हमेशा शेयर करता हूँ। चैनल पे बने हुए, चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, and please share this video with your friends, क्योंकि ये जो डाउट है बहुत सारे बच्चों के मन में रहता है। Thank you very much.